जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। आप ढेर सारी सफलता प्राप्त करें। आप जो भी चाहते हैं, जो सही है आपके लिए, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। आज हम एक रिक्वेस्टेड टॉपिक पे रीडिंग करने वाले हैं। हम्म, बहुत समय से इस टॉपिक की रिक्वेस्ट आ रही थी कि वो आपसे कब बात करेंगे, उनके पार्टनर उनसे कब बात करेंगे। अब आप दोनों के दरमियान जो भी चल रहा है, जैसा भी चल रहा है, इस रीडिंग में हम यही बताने वाले हैं, ठीक है। कब बात करेंगे और बात करेंगे तो किस तरह की बातें होंगी आप दोनों के बीच और क्या बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए लंबी सी गहरी सांस लीजिए, अपने पार्टनर के बारे में सोचिए जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, जिनको सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उनका नाम सोचिए और एक ऑप्शन सेलेक्ट करिए, ठीक है। फिर उसके बाद आप अपनी रीडिंग देख लीजिए। अगर किसी वजह से ऐसा होता है कि उसमें बताई गई कंडीशन, सिचुएशन आपसे मैच नहीं करती, तो कोई बात नहीं, टेंशन वाली कोई बात नहीं, आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करके देखिए, वो आपसे मैच कर सकता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है ना, पर्सनल रीडिंग तो है नहीं जो टोटली रेजोनेट होगी। तो एक ऑप्शन सेलेक्ट करिए, वही सुनिए आप, ठीक है। अगर वो मैच ना हो तो दूसरा सुनकर ज़रूर देखिए। चलिए दो मिनट का मेडिटेशन करते हैं। आंखें बंद कर लीजिए और हमारे साथ गायत्री मंत्र का उच्चारण करिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हे ईश्वर, मैं आपका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। आपके आशीर्वाद से मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ और अपने जीवन में आगे बढ़ रहा हूँ। मेरे जीवन में सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा है। हर तरफ से मुझे सफलता प्राप्त हो रही है। चारों तरफ से खुशियाँ ही खुशियाँ मुझ पर बरस रही हैं और ये सब कुछ आपके आशीर्वाद से हो रहा है। आज मैं बहुत खुश हूँ कि आपका प्यार मेरे साथ है, आपका आशीर्वाद मेरे साथ है। बस आपसे इतनी ही प्रार्थना है कि ये आशीर्वाद, ये प्यार, ये साथ हमेशा बनाए रखना। Thank you so much universe, thank you so much, love you. जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में। आप जानना चाहते हैं कि आपके पार्टनर आपसे कब बात करेंगे और बात करेंगे तो आप दोनों के दरमियान किस तरह की बातें होंगी, लड़ाई झगड़े होंगे, फिर प्यार की बातें होंगी, क्या कुछ होगा। तो चलिए सबसे पहले हम साइन और एलिमेंट्स की बात करते हैं। इधर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस बहुत स्ट्रांग है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि और मेष, सिंह, धनु राशि। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी थोड़ी सी कम है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की भी एनर्जी यहाँ पर थोड़ी सी कम है, ठीक है। जिनके लिए रीडिंग देख रहे हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी महीने की 11 तारीख, 3 तारीख, 14 तारीख, 2 तारीख, 10 तारीख, 25 तारीख, 1 तारीख, 18 तारीख, 19 तारीख, 27 तारीख, 6 तारीख, 15 तारीख और 31 तारीख हो सकती है। इनका बर्थ मंथ हो सकता है मार्च, मई, फरवरी, जून, अगस्त, नवंबर और सितंबर, ठीक है। इनके नेम का initial V, M, O, N, T, H.
A C R P D S Q K J Y, ठीक है, ये इनिशियल हो सकता है। सबसे पहले हम इस रिश्ते की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं ना, झूठ की दुकान हुआ करते थे। झूठ की दुकान बहुत, मतलब इन्होंने हद से ज़्यादा ही झूठ बोले हैं। इस रिश्ते में हम देख रहे हैं बहुत सारे लोग तो अपने हस्बैंड वाइफ के लिए देख रहे हैं। ये कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है, कनेक्शन बहुत पुराना था। ऐसा नहीं कि वो आपसे बात नहीं करेंगे, बात करेंगे, लेकिन हम बता रहे हैं कब और कैसे बात करेंगे। इन्होंने हमेशा आपको ऑप्शन की तरह देखा है, समझ रहे हैं। इन्होंने आपसे हज़ारों झूठ बोले हैं हमेशा। ये कभी आपको लेकर सीरियस रहे नहीं। आप इनको लेकर बहुत सीरियस थे। आप इनके लिए एक बहुत सोल लेवल का कनेक्शन महसूस करते थे और आप यही सोचते थे कि जिस तरह की मेरी फीलिंग्स हैं उसी तरह की इनकी भी होंगी। लेकिन ये बात बात पर इमोशनल हो जाना, ठीक है, बात बात पर इमोशनल हो जाना, अपनी मनमर्जी चलाना और बात बात पर गुस्सा करना, इस तरह की हरकतें आपके सामने करते रहते थे। इन इन्होंने बहुत ज़्यादा की हैं इस तरह की हरकतें। तो आपने बहुत समय तक इस रिश्ते को संभालने के लिए बहुत कोशिशें की हैं, इस रिश्ते को संतुलित करने के लिए आपने बहुत वेट किया है, आपने बहुत इंतज़ार किया इनका कि आज नहीं कल वो संभल जाएगी, आज नहीं कल वो सुधर जाएगी, आज नहीं कल उसे मेरे प्यार का एहसास होगा। इस तरह की चीज़ें हम यहाँ पर देख रहे हैं। मतलब कि आपने इनका एक लंबे अरसे तक इंतज़ार किया है सिर्फ इनके सुधरने का, इनके बदलने का, लेकिन आपको कुछ खास पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिला, क्योंकि इनको कभी इनकी गलती नज़र ही नहीं आई। जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं ना, इनको कभी इनकी गलती नज़र ही नहीं आई। छल कपट, झूठ, धोखाधड़ी, इस तरह की चीज़ें शुरू से ही गेम खेलते रहे आपके साथ। और जैसे आप इनकी कोई हरकत पकड़ लेते या फिर इनका कोई झूठ पकड़ लेते तो बस रोना धोना चालू कर देना, इमोशनल हो जाना, तुम समझती नहीं हो, तुम समझते नहीं हो, तुम ये तुम वो, इस तरह की बातें, ठीक है। तो इन्होंने सबसे पहले तो कभी भी इस रिश्ते में लॉयल रहे नहीं, कभी भी आपको दिल से चाहा नहीं। ये बहुत ज़्यादा जैसे कि अन्य लोगों के साथ खुश रहना, दोस्तों के साथ पार्टी करना, एक साथ कई रिश्तों को हैंडल करना, कई लोगों से बात करना, कई लोगों से फ्लर्ट करना, इस तरह की इनकी आदतें रही हैं शुरू से ही। तो इस तरह की चीज़ों में बहुत ज़्यादा ये मशगूल रहे हैं हमेशा से। आपने हमेशा, आपको पता होता था, आपको सब पता होता था कि ये ऐसा कर रहा है, ऐसा कर रहा है। आपने इनको कई बार समझाने की भी कोशिश की है कि एक दिन इन सब का परिणाम बहुत बुरा होगा, पर ये कभी समझे नहीं हैं, ये कभी समझे नहीं हैं। तो अभी आजकल अभी भी आजकल ये बहुत मस्त हैं, इनकी पार्टी शार्टी चल रही है इनके दोस्तों के साथ, जिनके साथ भी अभी आजकल आपसे बात नहीं कर रहे हैं। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बातचीत नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आपने मूव ऑन कर लिया है, आपने इनको बहुत समझाया, बहुत इंतज़ार किया, रोए भी, हर तरह से आपने इनको समझाने की अपना प्यार दिखाया, एक एहसास कराने की आपने कोशिश की कि मेरी बात को समझो, मेरी बात को समझो, मेरी बात को समझो, पर इन्हें शायद कभी समझ में नहीं आया। इन्हें शायद आपका वो अनकंडीशनल लव, शायद वो आपका सोल लेवल का प्यार इन्हें कभी दिखाई ही नहीं दिया, ठीक है। क्योंकि सीरियस थे ही नहीं आपको लेकर, सीरियस थे ही नहीं। आपके हस्बैंड वाइफ हों, अब देखो अगर आप अपने हस्बैंड वाइफ के लिए देख रहे हैं तो इनके लिए इनके दोस्त आपसे ज़्यादा प्रायोरिटी रखते हैं, ठीक है। इनके दोस्त इनके लिए आपसे ज़्यादा मायने रखते हैं। ये अपने दोस्तों के साथ घूमना फिरना, कभी यहाँ जा रहे, कभी वहाँ जा रहे, कभी इसके साथ, कभी उसके साथ, इस तरह की चीज़ें, पार्टी, डांस, मस्ती इनका चलता रहता था। ये सब अभी भी हम देख रहे हैं कि शायद अब डिस्टेंस हो गया आप दोनों के दरमियान, आपने मूव ऑन कर लिया है। पहले आप दोनों आसपास कहीं रहते थे लेकिन अब नहीं रहते हैं। कुछ लोग यहाँ पर सोशल मीडिया के थ्रू मिले थे, हम्म, सोशल मीडिया के थ्रू मिले थे, तो कुछ दिनों तक आपने आ, मतलब बातचीत की इनसे, लेकिन जब आपको लगा कि इस इंसान को कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ये इंसान शायद उतना सीरियस ही नहीं है, इसे शायद प्यार का कुछ पता ही नहीं कि प्यार होता क्या है। आप जिस लेवल पर इनको देख रहे थे ना, उस स्तर पर, उस लेवल पर ये कभी थे ही नहीं। बस आप खामखा प्यार लुटाए जा रहे थे, लुटाए जा रहे थे, लुटाए जा रहे थे, इस उम्मीद में कि कभी तो परिवर्तन आएगा, कभी तो बदलाव आएगा, पर इनके अंदर कुछ खास बदलाव नहीं आया। ये आपके साथ कहीं घूमना फिरना पसंद नहीं करेंगे, आपके साथ कहीं जाना पसंद नहीं करेंगे, बेइज्जती महसूस होगी या फिर बोरिंग महसूस करेंगे ये। हाँ, अ, जैसे कि अ, जब इनको मतलब होगा आपसे, जब इनकी कोई नीड होगी, तो ये आपसे बहुत ज़्यादा प्यार जता लेंगे, हाथ पैर भी छू लेंगे, हर मतलब हर लेवल तक जाने की कोशिश करते हैं ये। लेकिन जब इनका काम निकल जाता है तो फिर आप कौन और मैं कौन, फिर तो आप अलग मैं अलग, इस तरह की चीज़ें। लेकिन कर्मों का फल मिलता ज़रूर है। अब आप ये जानना चाहते हैं कि वो मुझसे कब बात करेंगे, तो हम आपको बताएं यहाँ पर विद इन टू वीक्स और कुछ लोगों के लिए फरवरी, ठीक है। कुछ लोगों के लिए दो हफ्तों में और कुछ लोगों के लिए ये दूसरे महीने में, जनवरी तो चल रहा है ना, ये फरवरी में आपसे बात करेंगे, ठीक है। और कब कैसे बात करेंगे ये भी बता देते हैं। जब ये पूरी तरीके से, क्या बताएं, नर्क में आ जाएंगे, कोई इनको इस तरह से फंसा कर जाएगा, कोई इनके ऊपर इस कदर से इल्ज़ाम लगाएगा या फिर कुछ इनके साथ बहुत बुरा होगा, समझ रहे हैं, तब इन्हें आपकी याद आएगी बहुत ज़्यादा। क्योंकि आपकी तरह पॉजिटिव इंसान, आपकी तरह समझने वाला, आपकी तरह समझाने वाला कोई नहीं है इनकी ज़िंदगी में, कोई भी नहीं है। तब इन्हें आपकी मतलब बहुत ही ज़्यादा याद आएगी, बहुत ही ज़्यादा याद आएगी। जब ये उस सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाएंगे, जब इनको लगेगा कि अब सब कुछ मेरे हाथ से निकल रहा है और सब कुछ मेरा बर्बाद हो रहा है, सब कुछ मेरा तबाह हो रहा है, तब जब इन्हें कोई बुरी तरीके से इनके साथ ही खेल खेलेगा, इनके साथ ही गेम खेलेगा और इनको पूरी तरीके से बर्बाद कर देगा, तब इन्हें आपकी याद आएगी। लेकिन तब तक हम देख रहे हैं कि आपके अंदर काफ़ी कुछ चेंज हो चुका होगा, क्योंकि आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनके लिए सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत मायने रखती है। आपने इनके सामने बहुत बार अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट दांव पे रखी है, इनके चरणों पे रखी है, ठीक है। लेकिन अब आप झुकने वाले नहीं हैं। तो हम यही देख रहे हैं कि ये फरवरी में आपके पास आएंगे, कुछ लोगों के लिए दो हफ्तों में आपके पास आएंगे और आपसे बात करेंगे, आपसे बात करेंगे, धीरे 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 शुरुआत करेंगे। अच्छा, क्या बातें होंगी, अब ये तो बता दिया हमने कि हाँ बात करेंगे, अब क्या बात होगी हम ये बताते हैं। शुरुआत करेंगे अच्छी बातों से, कैसे हो और क्या चल रहा है, और अपने आप पूछेंगे कि आप बताओ आपका क्या चल रहा है, ऐसे नॉर्मल बात ही शुरू करेंगे। लेकिन फिर धीरे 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 बताना चालू कर देंगे कि अब मैं बहुत बदल गई हूँ, अब मैं बहुत बदल गया हूँ, तुम सही कहती थी, तुम सही कहते थे, यार वाकई मेरे साथ बहुत गलत हुआ, मैंने जो सोचा था ऐसा कुछ नहीं हुआ। किसी का साथ पकड़ के ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे थे, ये सोच रहे थे कि आपसे बेहतर है वो, या फिर आ, आप इनकी ज़िंदगी में बहुत रोक टोक करते हैं तो आपसे अच्छी ज़िंदगी ये किसी और के साथ जीना चाह रहे थे। लेकिन ये असली में, ये असली में अपने कर्मों का फल पाएंगे। इन्होंने जो आपके साथ किया है उसका फल पाएंगे, तब इन्हें एहसास भी होगा, इन्हें वाकई इन्हें एहसास हो जाएगा कि मेरे कर्मों का फल है। जब इनकी ज़िंदगी पूरी तरीके से बिखर चुकी होगी, बिखर चुकी होगी, कोई समझाने वाला नहीं होगा और इनको लगेगा कि टाइम अब बचा नहीं है, सब कुछ हाथ से निकल गया है, मैं धीरे धीरे सब कुछ खोता जा रहा हूँ। तब इन्हें लगेगा कि काश एक बार आप इनका सपोर्ट करें, काश एक बार आप इनसे बात करें, तब ये आपसे बात करेंगे उसी तरीके से जिस तरह से आप अब तक चाहते थे। समझ रहे हैं?
जो लोग मैरिड हैं, अगर आपके बच्चे हैं, अपने बच्चों को छोड़कर ये किसी और के पास चले गए थे या फिर इन्होंने दूसरी शादी कर ली थी, कुछ भी, तो आ, ये सबसे पहले बच्चों की बात शुरू करेंगे कि बच्चे कैसे हैं। वो बहुत हमदर्दी दिखाएंगे, बहुत प्यार जताएंगे और कोशिश करेंगे कि आप इनकी बातों में आ जाओ, आप इनको मतलब सच्चा मान लो, अच्छा मान लो। और आपको बताएंगे कि मैंने मतलब बहुत सारा टाइम वेस्ट कर दिया बेकार की चीज़ों में, पर अब मैं बदल गई हूँ, वाकई मेरी हीलिंग हो गई है, जैसे कि ईश्वर ने मुझे सबक सिखा दिया है, अब वो जो पुराने दोस्त थे मेरे, अब वो सब कोई नहीं रहते मेरे साथ, अब मेरी ज़िंदगी में तुम्हारे अलावा कोई नहीं है, सिर्फ अच्छे अच्छे लोग हैं मेरी ज़िंदगी में, मैं अच्छे लोगों से बात करता हूँ, अच्छे लोगों से बात करती हूँ और अब मैं स्पिरिचुअलिटी की तरफ जा रही हूँ, अब ईश्वर मेरी हीलिंग कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ें। और आपसे ये भी कहेंगे कि मैंने अपना सब कुछ खो दिया है, मैंने अपना सब कुछ खो दिया है, लेकिन बस एक लास्ट उम्मीद आप हो मेरी और मैं आपको खोना नहीं चाहता, मुझे पता है कि आप मुझे माफ़ नहीं करोगे। इस तरह की बात करेंगे ये कि मुझे पता है कि आप मुझे माफ़ नहीं करोगे, लेकिन फिर भी मैं माफ़ी मांग रही हूँ और एक बार फिर से लास्ट चांस, लास्ट मौका चाहती हूँ, मैं चाहता हूँ कि अब मैं बदल गई हूँ, एक बार मुझे आजमा कर तो देखो एक बार। ये सच है कि मुझे मेरे कर्मों का फल मिल रहा है। आप ये ना सोचें कि मुझे मेरे कर्मों का फल नहीं मिला, मैंने जो आपको दर्द दिए, जो आपको तकलीफ़ दी है, मुझे उसका पश्चाताप नहीं है, मुझे उसका पश्चाताप है। ये मतलब कि बहुत ज़्यादा रोने वाले हैं आपसे बात करके, ईगो एटीट्यूड नहीं दिखाएंगे, रोएंगे ये। शुरुआत अच्छी बातों से होगी, लेकिन इनको लगेगा कि इन्होंने धीरे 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 समय गंवा दिया है, इन्होंने सब बर्बाद कर दिया है, क्योंकि इनको लगेगा कि मैंने समय की कदर नहीं की और अब समय मेरी कदर नहीं कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप इनके साथ नहीं रहना चाहते, लाइक अगर आप मैरिड हैं, आप डाइवोर्स लेना चाह रहे हैं, तो ये उसके लिए मना करेंगे कि डाइवोर्स मत लो, मतलब मुझसे अलग मत हो, मैं संभल चुकी हूँ, मैं संभल चुका हूँ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। और ये आपसे ये भी कहेंगे कि तुम्हारी इंट्यूशन तो बहुत स्ट्रांग है ना, तो अब अपनी इंट्यूशन से पता कर लो कि अब मेरी ज़िंदगी में क्या सब कुछ पहले जैसा है, जैसे तुम पहले सब कुछ जान लिया करते थे, अभी भी जान लो ना, अभी भी जान लो। अब तुम देखो एक बार अपने इंट्यूशन से कि मैं कितनी बदल गई हूँ, कितना बदल गया हूँ, हम्म कितनी बदल गई हूँ मैं। और ये बहुत डीप लेवल की फीलिंग्स, अट्रैक्शन, केयर, प्यार, ये सब कुछ जताने की कोशिश करेंगे कि ये मुझे तुम्हारी बहुत परवाह है, ऐसा मत किया करो, वैसा मत किया करो। ये आपको बार बार कॉल करेंगे, मतलब जब इनको आपका मन मिल जाएगा ना तो आपको बार बार कॉल करेंगे। अच्छा, हम बताएं कि फरवरी तक आप में से बहुत सारे लोगों की लाइफ में कोई न्यू पर्सन आ चुका होगा, एक बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी होगी किसी की आपसे, मतलब आप आ, उनके प्रति काफ़ी अटैचमेंट महसूस करने लगेंगे। ये एनर्जी होती है, अभी इनकी तरफ बह रही है, कल किसी और की तरफ बहने लग जाएगी। जब फ्लो चेंज हो जाता है तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो आपको फ़र्क पड़ना भी बंद ही हो जाएगा, जहाँ तक बहुत कम ही फ़र्क पड़ेगा इनके आंसुओं से, बहुत कम ही फ़र्क पड़ेगा इनकी बनी बनाई बातों से, ठीक है। तो हम यहीं पर देख रहे हैं कि ये यही कहेंगे कि अच्छा तुम बहुत खुश हो, तुम किसी और के साथ लाइफ में आगे बढ़ रही हो, आगे बढ़ रहा हूँ, बढ़ रहे हो, लेकिन मेरी बात समझो और अब ऐसी गलती कभी नहीं होगी। इस तरह की चीज़ें ये आपको स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट देने की बात करेंगे। और कुछ लोगों के लिए तो हम बताएं शादी करने की भी बात कर सकते हैं। ये सीधे डायरेक्टली शादी की बात करेंगे कि तुम्हें यकीन नहीं है तो शादी कर लो, एंगेजमेंट कर लो, और देखो अब सही समय पर सब कुछ सही हो गया है, अब और बिगाड़ो मत। ये ऐसा कहेंगे आपसे कि अब और बिगाड़ो मत। ये आपको कोई गिफ्ट भेज सकते हैं, ऑनलाइन आपको कोई गिफ्ट भेज सकते हैं, फिर खुद ही गिफ्ट लेकर आ सकते हैं। तो हम आपको बताएं कि बात तो करेंगे और कैसी बात करेंगे बताया, लेकिन ये तब बात करेंगे जब पूरी पूरी तरीके से तबाह हो चुके होंगे, ये तब बात करेंगे। तो अब उसमें आपकी अपनी मर्जी होगी कि आपको इन्हें एक्सेप्ट करना है फिर नहीं करना है, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है और पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में। वो आपसे कब बात करेंगे, वो आपसे कब बात करेंगे और बात करेंगे तो क्या बात करेंगे आपसे, किस तरह की आप दोनों की बातें होंगी, इस रीडिंग में हम ये सब कुछ बहुत डिटेल में बताने वाले हैं, ठीक है। इधर सबसे पहले स्ट्रॉन्ग साइन की बात करते हैं। इधर जो स्ट्रॉन्ग साइन है वो है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस तो बता दिया हमने। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी थोड़ी सी कम है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, ठीक है। जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ आठ तारीख बहुत स्ट्रांग है। आठ तारीख, सत्रह तारीख, छब्बीस तारीख बहुत बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। और चार तारीख, छः तारीख, दस तारीख, बीस तारीख, उन्नीस तारीख, सोलह तारीख, पंद्रह तारीख, इक्कीस तारीख, पच्चीस तारीख, उनतीस तारीख, तीस तारीख, ठीक है। ये है यहाँ पर date of birth. Birth month बताते हैं इनका मई, अगस्त बहुत स्ट्रांग है, जून, अप्रैल, अक्टूबर, मार्च। इनके नेम का initial K I G N S O R D V U P B C M J T L Y, ठीक है। डियर, इधर क्या बताएं, आपको लोग जल्दी समझ नहीं पाते। एक्चुअली आप जो दिखाते हैं आप वो हैं नहीं, और आपका ये जो आपका क्या कहें, आपकी पर्सनालिटी है, आपका जो व्यक्तित्व है, इसे पहचानना हर किसी के बस की बात नहीं है। दुनिया ने इतने सबक सिखाए हैं आपको, इतने सबक सिखाए हैं कि आप अब अपने जज्बात, अपने एहसास हर किसी के सामने प्रकट नहीं करते। आप किसी के सामने रोना पसंद नहीं करते, आप किसी के सामने गिड़गिड़ाना पसंद नहीं करते, आप किसी के सामने अपनी कमज़ोरी दिखाना पसंद नहीं करते, क्योंकि हर एक व्यक्ति आपको एक लेसन दे के गया है और आप ज़िंदगी से हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, सीख लेते हैं। आप वो इंसान नहीं हैं जो बार-बार वही गलतियां करके बार-बार उन्हीं को दोहराएं। आप अपनी हर एक गलती से कुछ सीखते हैं, ठीक है। तो आप हमें काफ़ी स्टेबल, काफ़ी शांत, काफ़ी मदरली, बहुत नेचुरल टाइप के व्यक्ति दिख रहे हैं। मतलब कि कोई बनावटीपन नहीं है आप में। बस आप कितने इमोशनल हैं अंदर से ये किसी को शो ऑफ नहीं करते आप, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ जो इमोशनल होते हैं उनके साथ खिलवाड़ होता ही होता है। तो बस आप अपने इमोशंस कभी किसी को दिखाना नहीं चाहते, कभी किसी को जताना नहीं चाहते। देखो ये जो पर्सन है जिनके लिए रीडिंग देख रहे हैं, ये कब बात करेंगे और बात करेंगे तो क्या बात करेंगे, ये आपसे बात करेंगे ये पक्की बात है, ये आपसे बात करेंगे ये पक्की बात है, क्योंकि सोलमेट कनेक्शन है। सोलमेट कनेक्शन है, बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। कुछ लोगों का ट्विन सोल कनेक्शन भी है। अगर ये पर्सन मैरिड है तो डियर इन पर बहुत स्ट्रांगली ब्लैक मैजिक हुआ है, ठीक है। या तो हम यूँ बताएं कि आ, कोई थर्ड पार्टी है इनकी लाइफ में, अगर ये मैरिड है तो इनकी वाइफ, इनका हस्बैंड या फिर इनकी फैमिली या फिर कोई अदर थर्ड पार्टी जो इन पर ब्लैक मैजिक ऑलरेडी कर चुकी है और इनको कंट्रोल करके रखती है। उसके आने के बाद आप दोनों के बीच बहुत झगड़े शुरू हो गए, जैसे कि अंडरस्टैंडिंग ही ख़त्म हो गई। पहले जिस अंडरस्टैंडिंग से आप दोनों बात करते थे, जो प्यार था आप दोनों के बीच, धीरे धीरे जैसे वो सब गायब सा होने लगा। आप बहुत सोचने पे मजबूर हो गए कि इंसान किस तरह की बातें कर रहा है, बेफुजूल की बातों में लड़ाई झगड़े शुरू कर देना, बहुत ओवर रिएक्ट करना, एग्रेसिव हो जाना, बेकार की बातों में आपको टाइम ना देना, इस तरह की चीज़ें आपके रिश्ते में चलने लगी, होने लगी। और इसमें इनकी कहीं तक कोई गलती नहीं थी, इनकी कहीं तक कोई गलती नहीं थी, क्योंकि ये तो खुद ही किसी के कंट्रोल में है। ये व्यक्ति इतना मजबूर है, इतना स्टक है कि हम आपको क्या बताएं। एक बात सुनिए, ये आपसे कब बात करेंगे? यहाँ पर एंजल्स हमें एक साइन नहीं दे रहे हैं, एक नंबर नहीं दे रहे, एक डेट नहीं दे रहे, एक मंथ नहीं दे रहे हैं। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि लोग सोचते हैं कि हम हर एक चीज़ को बहुत क्लियर तरीके से पूछ लें। देखो, सबकी ज़िंदगी की चाबी टैरो रीडर्स के हाथ में नहीं होती है, ईश्वर के हाथ में होती है। किसी किसी को जब आप किसी से पर्सनल रीडिंग लेते हैं तो यूँ समझो कि आप वो पर्सनल रीडिंग खुद नहीं ले रहे हैं, ईश्वर आपको उस व्यक्ति का नाम सुझाव कर रहे हैं या फिर सजेस्ट कर रहे हैं कि इससे पर्सनल रीडिंग लो, जो तुम्हारे क्वेश्चन है वहाँ पर आपको इनका आंसर मिल जाएगा। लेकिन कुछ लोग जो रीडिंग ले लेते हैं ना, तो सबके क्वेश्चंस का आंसर एंजल्स सही से देते नहीं हैं, और टैरो रीडर कोई भगवान नहीं होते, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बहुत कोशिश की एक नंबर जानने की, इनसे पूछने की कि एक टाइम दीजिए कि कब तक इन लोगों की बात हो पाएगी, तो यहाँ पर टाइमिंग नहीं दी जा रही है। पता है, कुछ चीज़ें आप पर डिपेंड है, आप पर डिपेंड है। जैसे कैसे आप पर डिपेंड है, क्योंकि ये व्यक्ति आपसे आत्मा से ही जुड़ा था और जुड़ा है, लेकिन अभी इसके दिल दिमाग पर एक काला साया, इसके दिल दिमाग पर एक नेगेटिव एनर्जी, एक डेविल एनर्जी इसको कंट्रोल करके बैठी हुई है। और इसी वजह से जो ये सोचता है व्यक्ति, जो चाहता है आपसे कहना, वो सब कुछ कह नहीं पा रहा है, आपसे बात नहीं कर पा रहा है। इसमें इसकी कोई गलती नहीं है, ये तो खुद ही इसके कंट्रोल में नहीं है, ये तो खुद ही जीते जी मरा हुआ है, इसकी तो खुद ही आंखों में पट्टी बंधी हुई है, इसे तो खुद समझ में नहीं आ रहा मैं क्या कर रहा हूँ, मैं गलत कर रहा हूँ, सही कर रहा हूँ। कभी-कभी इन्हें समझ में आता है यार आ, मैंने कुछ गलत कर दिया, शायद मेरा रिश्ता कैसे ख़राब होने लग रहा है। इन्हें कभी-कभी रोना आता है सोच के कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि हमारे बीच इस तरह की तू तू मैं मैं होगी, हमारे बीच इस तरह के झगड़े होंगे, इन्होंने कभी नहीं सोचा था।
तो ये तो नहीं पता चल रहा है कि कब, मतलब कब होगी, लेकिन जब भी होगी तो बहुत अच्छी बात होगी। ये इतना बताया है ईश्वर ने, एंजल्स ने, कि जब भी होगी बहुत अच्छी बातें होंगी। अभी तो देखिए इधर भिड़ाया गया है आप लोगों को, आप लोगों को अलग किया गया है, पूरी प्लानिंग की गई आप लोगों को अलग करने की। और इसमें एक दो लोग नहीं, कई लोग मिलकर काम कर रहे थे, कई लोग मिलकर साजिश कर रहे थे, ठीक है। और ये व्यक्ति कितना मजबूर है, ये दिन रात रो रहा है, तड़प रहा है, पर ये रोज़ सोचता है आज करूँगा कल करूँगा, आज करूँगा कल करूँगा, लेकिन पता नहीं जब ये सोचते हैं कि अब करूँ, बस पता नहीं कोई बात हो जाती है, कुछ ना कुछ कोई अड़चन आ जाती है, फिर इनके माइंड में सडनली थॉट्स आते हैं कि नहीं करना, इनका ईगो जाग जाता है, वो नेगेटिव एनर्जी आपको कांटेक्ट करने ही नहीं दे रही है। क्यों? क्योंकि देखो आप एक पावरफुल सोल है, आप एक पॉजिटिव सोल हैं, और अगर आपसे बात करेंगे तो ये heal हो जाएंगे, आपसे बात करेंगे तो काफ़ी कुछ बदल सकता है इनकी ज़िंदगी में। लेकिन वो एनर्जी नहीं चाहती कि ये ज़्यादा आपसे बात करें, और जब भी बात होती है तो बस झगड़े शुरू हो जाते हैं, झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो हम देख रहे हैं कि आपने भी एक्शन ले लिया है, अब आप ज़्यादा इनके सामने गिड़गिड़ा नहीं रहे, झुक नहीं रहे हैं, आपने मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर बात करी है कि बात करना है तो करो वरना जाओ। क्योंकि आप इनका जो रूड रवैया है, इनकी जो बदतमीज़ियाँ हैं वो आप देख रहे थे, इनका बिहेवियर आप देख रहे थे कि इनका बिहेवियर दिन प्रतिदिन बदलता जा रहा है, बदलता जा रहा है। तो आ, बातचीत नहीं हो रही, बहुत सारे लोगों के दरमियान बातचीत बिल्कुल भी नहीं हो रही है। अब हम आपको बताएं जब बात होगी तो क्या बात होगी, कब बात करेंगे ये तो ईश्वर नहीं बता रहे, लेकिन हम आपको फिर भी थोड़ा सा हिंट देते हैं। आप लोगों की बातचीत शुरू हो सकती है बहुत अच्छी तरीके से, सब कुछ अच्छा हो सकता है जून में। देखो सुनकर बहुत लंबा टाइम लग रहा होगा आपको, लेकिन जून तक सारी नेगेटिविटी, सारी डेविल एनर्जी सब कुछ ख़त्म हो जाएगा जून तक, ठीक है। और जो लोग अनमैरिड हैं, जो लोग अनमैरिड हैं, जो शादी करना चाहते थे लेकिन सडनली कोई अड़चन आ गई, सडनली कोई थर्ड पार्टी आ गई, सडनली कोई इशू क्रिएट हो गया, तो वो इशू पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा और अक्टूबर तक आप में से बहुत सारे लोग शादी भी कर लेंगे। कुछ लोगों का यूनियन हो जाएगा जून तक और कुछ लोगों की शादी हो जाएगी अक्टूबर तक, ठीक है। तो अब ये आपसे बात तो करेंगे, लेकिन मिलेंगे तो आपसे बात करेंगे तो क्या बात करेंगे, मिलकर बात करेंगे। कुछ लोगों के पार्टनर तो मिलकर बात करेंगे, कुछ लोगों के पार्टनर कॉल करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे, इनका कोई दोस्त है, इनका कोई दोस्त है जो आपको पसंद करता है, शायद आप लोग पहले कभी अच्छे दोस्त रहे हों, एक ही ऑफिस में काम करते हों, या फिर एक ही कॉलेज में हो, एक ही स्कूल में हो, कुछ ऐसा आप दोनों का कोई म्यूचुअल फ्रेंड है तो वो आपको पसंद करता है, लेकिन उसके इरादे अच्छे नहीं हैं। हो सकता है कि आप इनके किसी दोस्त से बात करते हो और इनको पता है कि आप इनके दोस्त से बात करते हो और वो आप शायद इनसे रिलेटेड ही बात करते हो कि ऐसी बात है, वैसी बात है, देखो ये ऐसा कर रहा है, देखो वैसा कर रहा है, इस तरह की बातें आप करते हो। लेकिन वो जो दोस्त है ना, वो इनसे उल्टी सीधी बातें करता है कि आपका उसका एक अच्छा खासा मैटर चल रहा है और अब आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इनके अंदर और गुस्सा आता है और चिड़चिड़ापन बढ़ता है, पता है। तो ये आपसे यही कहेंगे कि तुम जिससे बात करती हो या फिर तुम जिससे बात करते हो उसके इरादे नेक नहीं है तुम्हारे लिए। अगर तुम्हें उससे प्यार हो गया है, हो सकता है कि आप कभी-कभी शो ऑफ करते हो कि हाँ मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ गई हूँ, बढ़ गया हूँ, हमें पता है कि आप इनसे प्यार करते हैं, लेकिन जो आप दोनों के बीच दोस्त है, दूर का है, डिस्टेंस है आप दोनों के दरमियान, ठीक है, तो वो इनके कान बहुत ज़्यादा भरता है। वो कहता है कि मेरा उसका ये चल रहा है, वो चल रहा है, ऐसा चल रहा है, वैसा चल रहा है। तो ये उसकी सारी असलियत, उसकी सारी सच्चाई आपको बताने वाले हैं। पहले तो ये आपको सावधान करेंगे, ये आपसे थोड़ा सा डर डर के हिचक हिचक कर बात करेंगे कि क्या तुम्हारा और उसका कुछ चल रहा है, देखो वो अच्छा इंसान नहीं है, उससे बातचीत ना करो, वो तुम्हारे बारे में गलत सोचता है, तुम्हारे बारे में लोगों से गलत बात कहता है, उसके इरादे नेक नहीं हैं, वो तुम्हें यूज़ करना चाहता है, प्लीज़ बी केयरफुल, उस पर ट्रस्ट ना करो, उस पर यकीन ना करो, उससे रिलेटेड कोई रिस्क ना लो, अपनी कोई कमज़ोरी उसे ना बताओ और उसके साथ कहीं जाना नहीं, उसकी बातों में कभी आना नहीं, इस तरह की बातें ये आपसे कहेंगे। लेकिन जब आप इन्हें समझा देंगे कि ऐसा कुछ नहीं है, हम तो आ, मतलब कि आपसे रिलेटेड बातें करते हैं, फिर जो भी, तो फिर ये आपसे बताना शुरू करेंगे कि आ, मैं तुमसे बहुत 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 प्यार करती हूँ और बहुत प्यार करता हूँ, करता रहूँगा, हमेशा हमेशा। मैं खुद भी तुम्हारे साथ शादी करना चाहती हूँ, मैं खुद भी तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी जीना चाहती हूँ, लेकिन इस टाइम पर मेरी ज़िंदगी में कुछ ज़्यादा ही इश्यूज़ क्रिएट हो रहे हैं, लेकिन तुम यकीन करो मैं तुम्हारा हूँ, जैसा भी हूँ, अच्छा हूँ, बुरा हूँ, समझदार हूँ, मैच्योर हूँ, इमेच्योर हूँ, जो भी हूँ, जैसा भी हूँ, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ। मुझ पर यकीन करो, मैं एक दिन सब कुछ ठीक कर दूँगा, ट्रस्ट मी, एक दिन सब अच्छा हो जाएगा, हम दोनों कहीं पे मिल जाएंगे एक दिन, इन उम्मीदों से ही मैं हूँ ज़िंदा। ये कहेंगे आपसे कि मुझे यकीन है एक दिन हम दोनों मिल जाएंगे। मेरी ज़िंदगी में सिर्फ तुम ही एक आखिरी उम्मीद हो जिसकी वजह से मैं ज़िंदा हूँ, वरना कुछ स्पेशल नहीं है मेरी लाइफ में ज़िंदा रहने के लिए, वरना कुछ अच्छा नहीं मेरी ज़िंदगी में ज़िंदा रहने के लिए, ये समझ लो। बस मुझे यही लगता है कि आज नहीं कल, आज नहीं कल मैं इस नरक से निकल जाऊंगी, निकल जाऊंगा और हमारे बीच सब अच्छा हो जाएगा। तुम मुझ पर यकीन करो, तुम मुझ पर यकीन करो, हम अपनी एक नई दुनिया बनाएंगे, हम अपना घर खरीदेंगे, हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएंगे, हम बहुत अच्छे से ज़िंदगी जिएंगे और हमारे पास बहुत बहुत सारी खुशियाँ होंगी, हमारे पास बहुत अच्छा सा घर होगा, बहुत अच्छी जॉब होगी, हम बहुत सक्सेसफुल लाइफ जिएंगे, हम एक मैरिड लाइफ जिएंगे, बहुत अच्छी रोमांटिक लाइफ जिएंगे। ये जैसे कि आप अगर थोड़ा सा रूडली बात करेंगे तो ये आपको जो पहले बातें होती थी आप दोनों के दरमियान डीप लेवल पर, उन सबको याद दिलाने की कोशिश करेंगे, उन सबको। अब देखिए हम आपको बताएं, इतना इतना कुछ होता नहीं। एक तो वो जो दोस्त है वो भड़काता ही नहीं, दूसरा इन पर ब्लैक मैजिक तो ऑलरेडी हो रखा है, तो व्यक्ति कहाँ तक अपने माइंड को संतुलित रखे, बताइए कहाँ तक रखेगा? हम्म, आप बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यारे हैं, बहुत बहुत सेंसिटिव हैं, बस आप शो नहीं करते। तो वो इंसान इनसे बोलता है अरे वो तुम्हारे लायक ही नहीं थी, लायक ही नहीं था, और वो तो देखो ऐसी है वैसी है, उसका मेरे साथ ये चल रहा वो चल रहा। अगर आप उससे कॉल पे बात करते हैं ना तो वो कॉल डिटेल सेंड करता है, इनको दिखाता है कि देखो इतने घंटे बात हुई, इतने मिनट बात हुई, और देखो मेरे पास डेली मैसेज आता है। अगर आप करते हैं तो ठीक है। तो जो भी है इंटरफेयर इधर बहुत सारे लोगों का बहुत ज़्यादा है आपके रिश्ते में, आपके रिश्ते में। लेकिन आप होप ना हारें, आप उम्मीद ना हारें। अब ये जब भी आएंगे तो सब कुछ अच्छा ही हो जाएगा। आपकी अगर कोई विश है इनसे रिलेटेड, या फिर आपने कभी कहा हो कि काश मेरे पास ये होता वो होता, आपकी कोई पसंदीदा चीज़ ये आपके लिए लेकर आएंगे, या फिर अगर आपने किसी घर का सपना देखना हो, सपना देखा हो, फिर किसी कार का सपना देखा हो, कुछ ऐसा, तो आपके लिए उसे ख़रीदने की कोशिश करेंगे ये, क्योंकि आपकी खुशियाँ, आपके सपने, इनके सपने, आपके सपनों को ये अपना सपना बना लेना चाहते हैं, ये समझ लीजिए। तो आप यकीन करिए, पॉजिटिव रहिए, ये जब भी आएंगे बहुत ज़्यादा सब कुछ अच्छा करके ही आएंगे। ये अभी जिस रिश्ते में हैं या फिर अभी जहाँ पर ये फंसे हुए हैं वहाँ से सब कुछ ख़त्म करके आएंगे, ये जब भी आएंगे।
ये जब भी आएंगे, अभी नहीं आ पा रहे हैं, अभी नहीं आ पा रहे हैं, वो रीज़न है, परेशान है, मजबूर है, लेकिन जब भी आएंगे यकीन मानिए आपकी सारी शिकायतें दूर कर देंगे ये, समझ रहे हैं? क्योंकि ये आपसे दिल से प्यार करते हैं, आत्मा से प्यार करते हैं और इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जीने का ख्वाब सिर्फ आपके साथ देखा है, ना कि किसी और के साथ। और इसी वजह से ये इतने दावे के साथ कहते हैं कि मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ। मुझे नहीं पता कि मेरे शरीर के साथ क्या छेड़छाड़ होती है, मुझे नहीं पता कि मेरे साथ क्या होता है, लेकिन मैंने आत्मा की अनंत गहराइयों से सिर्फ तुम्हें चाहा है और मैं आगे भी चाहूँगी, आगे भी चाहूँगा। तो डियर, ये है आपकी रीडिंग। कब आएंगे, कब आएंगे और आएंगे तो कैसे बात करेंगे, कब बात करेंगे, सब कुछ बता दिया हमने आपको। हम आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में क्यों सोचना है, क्योंकि लोगों का काम सिर्फ कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर थ्री, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में। आपसे आपके पार्टनर कब बात करेंगे और करेंगे तो क्या बात करेंगे, आप जानना चाहते हैं ना? चलिए सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात करते हैं, ठीक है। Strong sign Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn भी है, थोड़ा सा कम है, लेकिन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, ठीक है। फिर से इनकी डेट ऑफ बर्थ ग्यारह तारीख, दस तारीख, चौदह तारीख, आठ तारीख, तीन तारीख, छः तारीख, पच्चीस तारीख, तेईस तारीख, सत्ताईस तारीख और एक तारीख। बर्थ मंथ मार्च, अप्रैल, जून, दिसंबर, अगस्त, जनवरी, ठीक है। इनिशियल बताते हैं T E Y G L R H V I N K P W S B V बस, ठीक है। देखो जी, कनेक्शन तो बहुत अच्छा है, लेकिन चीज़ें बहुत स्लोली स्लोली चल रही हैं। दोनों को गुस्सा जमकर आता है, आपको भी आता है और इनको भी आता है। और आप, आप किसी से कम नहीं। आपका जो एटीट्यूड है वो अलग लेवल का ही है। खैर पॉजिटिव एटीट्यूड है, नेगेटिव नहीं है ये। आपके लिए सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है। ये आपकी तरफ बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि एज डिफरेंस इशू है, ठीक है। और अ, ये कहना कुछ और चाहते हैं, इनके मुंह से अक्सर कुछ और निकल जाता है। शायद अ, थोड़ा सा इमेच्योर एनर्जी है आपको देखते हुए। एज इनकी जो भी हो डजेंट मैटर, लेकिन अ, एक होता है ना कि नर्वस हो जाते हैं और बेवकूफ़ी करने लगते हैं, हम बोलना कुछ और चाहते हैं, बोल कुछ और देते हैं। क्या बताएं, होता है, बहुत बहुत बार होता है ऐसा। अक्सर हम जिसे चाहते हैं उसके सामने जब हम फर्स्ट टाइम जाते हैं या फिर हम बहुत कुछ सोचते हैं कि आज ये बात करेंगे, ये बात करेंगे, तो इन्हें बात करना ज़्यादा नहीं आता है। तो ये सोचते कुछ और है, इनके मुंह से कुछ और निकल जाता है। ये दिल के बहुत साफ व्यक्ति हैं, थोड़ा सा ज़्यादा सोचते हैं और थोड़ा सा ईगोस्टिक भी हैं, आपको लग सकता है ऐसा। स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कुछ भी बोल देते हैं, सोचे समझे बिना ही बोल देते हैं, लेकिन दिल के बुरे नहीं हैं ना, ये कभी किसी के साथ बुरा कर सकते हैं। ये ऐसे इंसान हैं। आपको बहुत हाई लेवल पर देखते हैं, अपने आप को बहुत लो लेवल पर देखते हैं, फिर भी खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं। कब बात करेंगे वो आपसे? कब बात करेंगे वो आपसे? हाँ पक्का बताएं? हम्म, बताते हैं आपको। देखो, बात करने के लिए थोड़ी सी स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती है, समझ रहे हैं आप? थोड़ी सी हिम्मत की ज़रूरत पड़ती है। जिस तरह से आप चाहते हैं ना बात करें और बहुत सारी चीज़ें, तो आपसे बात करने में डरते बहुत हैं, ये डरते बहुत हैं, तो थोड़ा सा इनको सोच विचार करना पड़ता है। तो ये जो हिम्मत है ना, वो कम से कम पंद्रह बीस दिनों में जुटा पाएंगे आपसे बात करने के लिए। और कुछ लोगों के पार्टनर इतना डरते हैं, लाइक वो उनके अंदर थोड़ा सा हेजिटेशन है और वो सोचते हैं कि कहीं आप उनसे बातचीत करना ना बंद कर दो, कहीं आप उनकी बात का गलत मतलब ना निकाल लो, कहीं आप कुछ और बोलने ना लगो, ठीक है। तो कुछ लोगों के लिए हम बताएं कि पंद्रह बीस दिन, अ, कुछ लोगों के लिए हम बताएं कि कम से कम <laughs> ये आपसे मई, अप्रैल मई तक आपसे बात करेंगे, ये समझ रहे हैं। देखो, हम यहाँ पर ऐसा नहीं बोल सकते कि बहुत नेगेटिव और टॉक्सिक रिलेशनशिप रहा ये पास्ट में, लड़ाई झगड़े बहुत हुए, कुछ ऐसा इधर नहीं दिख रहा है। लेकिन ये सोचते ज़्यादा हैं, ओवर थिंकिंग ज़्यादा है इनके मन में, डिसाइड नहीं कर पाते जल्दी, ये डिसीजन नहीं ले पाते, ये थोड़ा सा इमेच्योर एनर्जी में रहते हैं। और आपका लेवल देखकर, अपना लेवल देखकर तो स्वाभाविक सी बात है कि ये चुप हो जाते हैं। इनकी एनर्जी है, मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है, मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है, पर सामने जब तुम आते हो, पर सामने जब तुम आते हो, कुछ भी कहने से डरता है, ओ मेरे साजन, ओ मेरे साजन, साजन साजन मेरे साजन, मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है। हुँ? मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है। ये आपके स्टूडेंट हो सकते हैं, मतलब आप इनके सीनियर हो सकते हैं ऑफिस में, और बहुत सारी चीज़ों के लिए, जैसे कि आ, ये आपको एक जैसे गाइडेड टाइप में देखते हैं। जैसे होता है ना, कुछ लोग मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं, कुछ लोग सही रास्ता दिखाते हैं, और कुछ लोग अच्छे टीचर होते हैं, टीच करते हैं, रास्ता दिखाते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा इस लेवल पर देखते हैं, लाइक अ गुरु, ठीक है, आप इनके गुरु टाइप हो। तो ये आपसे बहुत कुछ धीरे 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 सीख रहे हैं। स्पिरिचुअल गाइडेंस आपसे मिलती है इन्हें शायद। और अभी जो आप दोनों के बीच, कुछ लोगों के बीच बातचीत नहीं हो रही है, कुछ बातों को लेकर शायद कुछ इश्यूज हुए हैं, तो ये टेम्परेरी इश्यूज हैं, इन्हें बहुत ज़्यादा दिल से ना लगाएं। उनके मन में ऐसा कुछ नहीं है कुछ खास, अभी शायद वो किसी चीज़ को लेकर थोड़ा परेशान है, उनकी अपनी पर्सनल फैमिली Problems हो सकती हैं, जिस वजह से अभी वो ज़्यादा आपको अटेंशन नहीं दे रहे हैं, आपसे बातचीत नहीं कर रहे हैं। लेकिन उनके मन में आपके लिए सिर्फ और सिर्फ प्यार ही है, मतलब बहुत प्यार है। हुँ?
बहुत बहुत प्यार है ये। आपको पता है जब ये आपसे बात करेंगे तो क्या बात करेंगे? ये सबसे पहले तो बहुत डर डर के बात करेंगे, लेकिन ये आपसे कहेंगे कि मुझे नहीं पता कि ये कैसा कनेक्शन है, मुझे नहीं पता कि क्या है, बहुत सारी चीज़ों का तो मुझे पता ही नहीं होता, मुझे इतनी नॉलेज नहीं है, पर जो भी है कुछ अलग लेवल का है। मतलब कि मुझे पता है कि शायद दुनिया वाले गलत तरीके से इस रिश्ते को देखेंगे और आप क्या सोचते हो ये भी नहीं पता मुझे, पर मैं आपकी तरफ खींची जा रही हूँ, खींचा जा रहा हूँ। मैंने बहुत कोशिशें की हैं खुद को रोकने की, खुद को समझाने की, पर आ, कामयाब नहीं हो पाया। आप मुझे बहुत, ये मतलब कि आपकी बहुत तारीफ़ करने वाले, सीधी बात ये है, आप बहुत सुंदर हो, आप बहुत अच्छी बातें करते हो, आप बहुत अच्छे लगते हो मुझे, आपका ड्रेसिंग सेंस बहुत अच्छा लगता है, आपका बातचीत करने का तरीका बहुत बहुत ही अच्छा लगता है मुझे, और आप जो लोगों को गाइडेंस देते हो और स्पेशली जो आप मुझे गाइडेंस देते हो ना, वो बिल्कुल परफेक्ट होती है मेरे लिए, बहुत सही होती है, आप बहुत सुलझे हुए हो, मतलब कि हर तरह से आपकी हेयर स्टाइल, क्या बताएं किन किन चीज़ों की आपको तारीफ़ करने वाले, सिर्फ आपकी तारीफ़ ही करेंगे और यही कहेंगे कि आ, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, मैं हमेशा आ, आपके लिए स्पेशल, मतलब आपके लिए उपलब्ध रहूँगा, कभी कोई ज़रूरत हो, कभी कोई काम हो तो मुझे याद करना, कभी भी गैर ना समझना, क्योंकि शुरुआत में हिम्मत नहीं पड़ेगी आपको प्रपोज़ करने की, आपसे दिल की बात कहने की शुरुआत में हिम्मत नहीं पड़ेगी, लेकिन हो सकता है कि लास्ट में बात करते करते ये आपको डेट पर ले जाने की बात कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग हैं यहाँ पर जिनके दरमियान थोड़ा बहुत कुछ मनमुटाव चल रहा है, तो चीज़ें बेहतरीन हो जाएंगी, आपको ज़्यादा इस पर दिमाग ख़राब करने की, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है कि आप सोचते हैं, आप सोचते हैं। डिस्टेंस रिलेशनशिप है, एज डिफरेंस भी है, बहुत अच्छा कनेक्शन है ये, तो पॉजिटिव रहिए, सब कुछ पॉजिटिव ही होगा, मतलब सब कुछ संतुलित हो जाएगा अच्छी तरीके से। इस रिलेशनशिप में बहुत सेलिब्रेशन होगा, बहुत एंजॉयमेंट होगी, बहुत फन होगा, मतलब सब कुछ अच्छा होगा। आप इनके लिए बहुत लकी हैं और ये आपके लिए भी लकी हो सकते हैं, ठीक है। तो इनकी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश है कि आपको कैसे इम्प्रेस करें, आपको कैसे प्यार दें, आपको कैसे मनाएं, किस तरह की बात करें आपसे जो आप आ, इनसे खुश हो जाओ, ये सब इनका होने वाला है। जब भी आपसे बात करेंगे तो इसी तरह की बात करेंगे। आपको जिन जिन चीज़ों में इंटरेस्ट है उस उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। अच्छा, अगर आपका मन मिल जाएगा इन्हें, या फिर इन्हें ऐसा लगेगा कि आप भी इनमें इंटरेस्टेड हैं, फिर आप इन्हें प्यार करते हैं, तो ये सबसे बता देंगे कि वो मेरा है, वो मेरा है, वो मेरा है, वो मुझसे बहुत प्यार करता है। मतलब कि अभी एक चांद को पाने की कितनों की ख्वाहिश होती है, तो आप ना एक चांद जैसे हैं, जहाँ पर भी हैं चांद जैसे हैं, आपको पाने की बहुत सारे लोग ख्वाहिश रखते हैं। लाइक आप कोई सेलिब्रिटी हो सकते हैं या फिर आप कोई यूट्यूबर हो सकते हैं, आप इंस्टाग्राम पे अच्छी सी रील्स बनाते हो, शायद आपके बहुत सारे फॉलोवर्स हो सकते हैं। तो उन फॉलोवर्स में ये एक है, उन फॉलोवर्स में से ये एक इंसान है जो आपको इतना लाइक करता है, इतना पसंद करता है और आपसे इनकी थोड़ी बहुत बात होने लगी है तो बस ये आपको एक चांद की तरह देखते हैं। लेकिन जिस दिन इन्हें ये एहसास हुआ कि ये चांद मेरा है, उस दिन ये दुनिया में डंका बजा देंगे कि भाई इसकी तरफ कोई देखना नहीं, वो चांद मेरा है, वो चांद मेरा है, ठीक है। और आपके आने से तो इनकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदला है, बहुत कुछ बदला है, आगे भी बदलता रहेगा, आगे भी बदलता रहेगा। बस अभी जो करंट की सिचुएशन है, करंट में यही है कि किसी चीज़ को लेकर काफ़ी परेशान है, कुछ डिसाइड नहीं कर पाते। आपको लेकर भी कभी-कभी जब अपने दोस्तों से बात करते हैं तो लोग इनको भड़का देते, क्या यार लेवल की चीज़ें देखा करो और किसी दिन मुंह पे तमाचा पड़ेगा तो याद आएगा, ये वो, इस तरह की बातें जब आ, कोई इनसे बोल देता तो थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाते हैं। लेकिन ये स्लोली स्लोली आ रहे हैं आपकी तरफ, आप इनके क्रश हो, ये स्लोली स्लोली आ रहे हैं पर आएंगे ज़रूर और बेपनाह मोहब्बत लेकर अपने दिल में आपके लिए आएंगे ये, ठीक है, बेपनाह मोहब्बत लेकर। हमें लगता है आप में से कुछ लोगों के लिए शायद आप मैरिड हैं, आप मैरिड हैं और ये अनमैरिड हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ऐसा भी सोचते हैं कि यार कहीं मेरी वजह से उनकी लाइफ ना ख़राब हो जाए, कहीं उनकी बदनामी ना हो जाए। इन्हें मतलब इस बात की भी बहुत परवाह रहती है कि आपके समाज में जो छवि है वो किसी भी कीमत पे ख़राब नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये फील करते हमेशा कि आपकी ज़िंदगी में तन्हाई तो है। आप बहुत शार्प माइंडेड हैं, बहुत मदरली हैं, बहुत केयरिंग हैं, लेकिन आप समय समय पर अपना व्यक्तित्व सामने वाले को देखकर जाहिर करते हैं। जो जिस लेवल का है आप उससे उसी लेवल पर बात करते हैं। पर इन्होंने जब बहुत गहराई से, बहुत गहराई से आपको देखा ना, तो इनको ये लगता है कि आपकी ज़िंदगी में शायद कुछ सूनापन है, शायद कुछ अकेलापन है, या फिर आपकी मैरिड लाइफ इतनी अच्छी नहीं चल रही है। इनको महसूस होती है बात कि शायद आपकी मैरिड लाइफ इतनी अच्छी नहीं चल रही है, तो आपके पास पैसे तो बहुत हैं, पावर्स तो बहुत है, लेकिन आपकी ज़िंदगी में शायद सच्चा प्यार नहीं है, शायद सच्चा प्यार नहीं है। इस तरह की बातें भी आपसे करेंगे, इस तरह की बातें भी करेंगे, लेकिन डर डर के, डर डर के बात करेंगे ये आपसे, ठीक है। तो डियर, ये आपसे क्या बात करेंगे हमने आपको बताया, ये आपसे कब बात करेंगे ये भी हमने आपको बताया। हम आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। हम्म, आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम, ओम साई राम।